तो हम आ चुके हैं वापस आपके लिए दो नए रनिंग शू लेके, जिनमें से एक है हमारा एशियन ब्रांड का Reflective 13 और दूसरा है AIRBALL 02 और ये दोनों ही शू काफी ज्यादा डिमांड के अंदर है, यानी कि लोगों को काफी पसंद आ रहे थे, तो सोचा क्यों ना हम भी एक बार इसकी UNBOXING करके चेक करें कि इनकी क्वालिटी आपको कैसी मिलती है और भाई ये दोनों शू रनिंग के लिए बेस्ट होने वाले हैं या नहीं। तो ये सब जानने के लिए हम कर लेते हैं अपने पहले शू की UNBOXING, जो कि है Reflective 13। तो ये आ चुका हमारा शू, जो कि आपको एक ऐसे बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाता है। तो इसे एक बार ओपन करके शू को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये आ चुका है हमारा Reflective 13 शू और भाई देखने में लुक वाइज मुझे काफी पसंद आया। एंड इस शू का जो मेन फोकस पॉइंट है वो है इसका रिफ्लेक्टिव टेक्नोलॉजी, यानी कि जब भी आप इस शू को पहन के नाइट के अंदर रनिंग या जॉगिंग करेंगे तो उस टाइम पे भाई ये शू रिफ्लेक्ट करने वाला है, यानी कि अपने कलर चेंज करेगा जब भी इसके ऊपर एक हल्की सी लाइट वगैरह आएगी। एंड इस शू के अंदर आपको तीन कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है, जिनमें से एक हमारा ब्लू, दूसरा है मस्टर्ड येलो एंड जो थर्ड है वो है व्हाइट कलर। यानी कि भाई तीनों कलर काफी अच्छे लग रहे हैं शू के ऊपर। एंड उसके अलावा शू के अगर पूरे ओवरऑल व्यू की बात करें तो जो हमारी शू की अपर साइड है, यहाँ पे ना आपको एक डार्क कलर का पूरा का पूरा पैच दिख रहा होगा और यही वो पैच है जो कि भाई रिफ्लेक्ट करता है नाइट के अंदर। और ये पैच आपको मिल जाता है शू की टॉप पे, शू के लेफ्ट एंड राइट साइड पे एंड शू की बैक साइड पे। एंड उसके अलावा जो हमारे शू लेसिस के होल्स है, यहाँ पर भी ये पैच आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि इसी पैच से जो पूरा का पूरा शू है वो कवर्ड किया गया है। एंड उसके अलावा शू की ब्रांडिंग को देखें तो वो आपको मिल जाती है शू के लेफ्ट एंड राइट साइड पे इनका लोगो दिया गया है जो कि है मस्टर्ड येलो कलर का। एंड उसी के थोड़ा आगे यहाँ पे आपको इनकी ब्रांडिंग मिल जाती है जो कि लिखा गया है एशियन 10। एंड अगर शू को देखें तो भाई इसके अंदर आपको काफी अच्छी जो ब्रीदेबिलिटी है ना वो मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो डॉटेड डिजाइनिंग है वो मिल जाती है पूरे शू के ऊपर, जिससे कि भाई जब भी आप शू को पहनेंगे तो जो आपके स्वेट वगैरह का जो कहते हैं ना स्मेल होती है वो थोड़ा इसके अंदर कम आने वाली है, जो कि भाई काफी अच्छी बात है। उसके अलावा जब हमने शू को पहन के चेक किया था तो भाई ये मुझे बहुत ज्यादा कंफर्टेबल लगा था। एक तो सबसे पहला मेन रीजन है कि भाई इसके अंदर आपको जो फुट बेड है ना वो काफी कंफर्टेबल देखने को मिल जाता है, यानी कि फुट बेड के ऊपर यहाँ पे आपको मेमोरी फोम टेक्नोलॉजी मिलने वाली है और आप सभी को पता है कि भाई वो टेक्नोलॉजी कितनी ज्यादा कंफर्टेबल होती है, यानी कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए शू पहनते हैं तो आपको बहुत ज्यादा कंफर्टेबल यहाँ पे फील होने वाला है। एंड उसके अलावा अगर शू लेसेस देखें तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर के लेसेस के ऊपर व्हाइट कलर के डॉटेड डिजाइनिंग मिल जाती है, जो कि भाई शू के कलर कॉम्बिनेशन के साथ काफी अच्छी मैच होती है। यानी कि भाई जो शू की अपर साइड है, चाहे रिफ्लेक्टिव पैच वगैरह, यहाँ पे आपको काफी अच्छी फिनिशिंग भी मिलती है और भाई ये पैच आपका जल्दी से खराब होने वाला नहीं है, क्योंकि भाई बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि भाई ये पैच उतर जाएगा, नहीं भाई यहाँ पे आपको काफी अच्छी जो फिक्सिंग है वो देखने को मिलने वाली है, यानी कि लॉन्ग टर्म तक आपका कहीं नहीं है जाने वाला। एंड उसके साथ में अगर हम बात करें शू के मिड सोल की तो ये आपको मिल जाता है व्हाइट कलर का। एंड यहाँ पे आपको काफी अच्छे जो टेक्सचर है ना वो देखने को मिलता है, यानी कि भाई अगर आप फ्रंट साइड में देखें तो आपको डॉटेड डिजाइनिंग मिल जाती है और शू की बैक साइड में आपको पूरी लाइनिंग डिजाइनिंग से ये शू कवर मिलने वाला है, जो कि भाई देखने के अंदर तो काफी अच्छा है। एंड भाई जो क्वालिटी है यहाँ पे आपको वो भी काफी अच्छी मिलती है, क्योंकि यहाँ पे आपको ईवा मटेरियल का यूज किया हुआ मिल जाता है। एंड जो हमारा हील पोर्शन है यहाँ पे मैक्स कुशन टेक्नोलॉजी का भी यूज किया गया है, यानी कि जब भी हम इस शू को पहन के रनिंग या जॉगिंग करेंगे तो जो हमें शॉक एब्जॉर्ब है ना वो यहाँ पे काफी अच्छा होने वाला है। तो जब हम शू पहनते हैं तो वहां पे एक चीज और मैटर करती है कि भाई आपके शू की ग्रिपिंग कैसी है। तो यहाँ पे अगर हम शू की बॉटम साइड देखें तो आपको काफी अच्छी ग्रिपिंग मिल जाती है, यानी कि भाई यहाँ पे जो स्पेसिंग का यूज किया गया है, साथ में भाई पूरा का पूरा जो आप पैटर्न देख रहे हैं यहाँ पे काफी अच्छी आपको शार्पनेस भी मिल जाती है। उसके अलावा जो हमारे शू का आउटर पार्ट है यहाँ पे आपको टीपीआर मटेरियल का यूज किया हुआ मिल जाता है और ये सभी चीज मिलके आपके शू के अंदर जो ग्रिपिंग है वो काफी अच्छी बना देते हैं, यानी कि रनिंग या जॉगिंग के टाइम पे आपका जो स्लिप वगैरह की प्रॉब्लम होती है ना, वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो ये था हमारा ओवरऑल शू जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। सबसे पहले एक तो ये कंफर्टेबल बहुत है, उसके बाद में भाई इसका जो वेट है ना, आपको बहुत ज़्यादा लाइट मिलता है। यानी कि ये हल्का फुल्का शू जब आप पहन के रनिंग वगैरह करेंगे तो आपको भाई बहुत ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है। एंड इसको आप डे और नाइट के अंदर भाई दोनों टाइम पहन सकते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई ये रिफ्लेक्टिव है तो ओनली आप नाइट को ही पहने, नहीं, आप डे के अंदर भी पहनेंगे तो इसकी जो पूरी डिज़ाइनिंग है वो काफ़ी अच्छी लगती है डे के अंदर भी। तो इसलिए भाई मैं प्रीफर करूँगा कि अगर आप रनिंग शू एक बार देखना चाहते हैं तो आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दूँगा, वहाँ से आप एक बार जाके इसे ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो ये आ चुका हमारा सेकंड शू जो कि आपको सेम बॉक्स के अंदर मिल जाता है, तो इसे भी एक बार बाहर निकाल लेते हैं। एंड यहाँ पे जो हमारा शू है, कुछ लुक वाइज आपको ऐसा देखने के अंदर मिलने वाला है। एंड इस शू का नेम है भाई AIRBALL 02 जो कि भाई इसका जो AIRBALL 01 है काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस था, तो उसी की एक सीरीज़ ये आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। और इस शू की अगर खासियत की बात करें तो वो है इट्स का सोल साइड, यानी कि यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जो कलरफुल बिट्स है वो मिल जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। एंड इसके अलावा ओवरऑल शू की डिज़ाइनिंग की बात करें तो जो भाई अपर साइड है, यहाँ पे आपको पूरा नीटेड मटेरियल मिलने वाला है। एंड जो डिज़ाइनिंग है आपको हर तरफ़ से थोड़ा थोड़ा यहाँ पे चेंज मिलता है, यानी कि अगर आप शू की टो साइड देखें तो आपको जो डिज़ाइनिंग है थोड़ा सा अलग मिलेगा, उसके ऊपर आपको थोड़ा अलग डिज़ाइनिंग मिलता है। एंड ऐसे ही अगर आप शू की लेफ़्ट एंड राइट साइड पे देखें तो यहाँ पे आपको जो पैरेलल लाइनिंग डिज़ाइनिंग है वो देखने को मिल जाती है, यानी कि भाई पूरे शू के ऊपर हर तरफ़ से आपको थोड़ा थोड़ा जो चेंज है वो देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। एंड इसके अलावा यहाँ पे आपको कलरफुल पैच भी मिल जाते हैं, यानी कि अगर आप शू लेसिस के जो होल्स है यहाँ पे देखें तो आपको सबसे पहले पीयू मटेरियल का एक पैच मिल जाता है जो कि व्हाइट एंड ब्लैक कलर के अंदर है। एंड उसके अलावा यहाँ पे थोड़ा सा आप आगे चलेंगे तो यहाँ पे आपको आर्टिफिशियल लेदर मिल जाता है, यानी कि पूरा का पूरा जो पोर्शन है आपको ये देखने को मिलने वाला है, जिसके अंदर आपको रेड एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है। एंड उसके अलावा भाई पूरे इस पैच के ऊपर आपको भाई काफ़ी अच्छी स्टिचिंग मिल जाती है। एंड इसी के साथ में अगर शू की बैक साइड देखें तो यहाँ पर भी आपको सिंथेटिक लेदर का एक पैच मिल जाता है जो कि ब्लू कलर के अंदर है। और शू को आराम से पहनने के लिए आपको बैक साइड पे एक रेड कलर का पुल टॉप मिल जाता है, जिसका आप यूज़ कर सकते हैं शू को पहनने के लिए। एंड अगर हम शू लेसेस की बात करें तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर के लेसेस मिल जाते हैं, जिसके ऊपर व्हाइट कलर की डोटी डिज़ाइनिंग देखने को मिलने वाली है। तो अगर हम बात करें शू के मिड सोल की तो ये आपको मिल जाता है व्हाइट कलर का। एंड जो शू की बैक साइड है यहाँ पे आपको मिल जाती है कलरफुल बिड। एंड ये जो बिड्स है ये आपको मिलती है टोटल तीन कलर की, इनमें से एक है हमारा रेड कलर, दूसरा है व्हाइट एंड थर्ड है हमारा ब्लैक कलर। यानी कि जैसा आपके पूरे शू का कलर कॉम्बिनेशन है वही सेम आपको यहाँ पे बिड्स है उसी कलर की मिलने वाली है। एंड ये बिड्स आपको मिलती है पूरे शू की बैक साइड पे, यानी कि अगर आप देखें तो भाई पूरा जो हील पोर्शन है यहाँ पे इनसे कवर किया गया है। यानी कि जब भी हम इस शू को पहन के चलेंगे तो जो हमारी ये बिड्स है अपनी वो पोजीशन हल्का हल्का चेंज करती रहते हैं, जो कि देखने के अंदर तो काफ़ी अच्छा लगता ही है। तो जो हमारे मिडसोल का फ्रंट पार्ट है यहाँ लिखा भी गया है AIRBALL टेक्नोलॉजी, उसके साथ में भाई यहाँ पे ईवा मटेरियल का यूज़ किया हुआ मिल जाता है, जिससे कि भाई जो हमारे शू का वेट है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। उसके अलावा यहाँ पे जो शू की फ्लेक्सिबिलिटी है ना वो काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। एंड उसी के साथ में अगर हम बात करें शू की बॉटम साइड की तो ये मिल जाती है आपको रेड एंड व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन के अंदर। एंड जो ये दोनों रेड पार्ट है ये आपको मिलते हैं टीपीआर मटेरियल के, यानी कि रबर मटेरियल मिल जाता है। उसके साथ में जो हमारा बीच का जो व्हाइट पार्ट है ये आपको मिलता है ईवा मटेरियल का। उसके साथ में भाई यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी ग्रूव्स भी देखने को मिल जाती है, जिससे कि भाई आपकी जो ग्रिपिंग है वो काफ़ी अच्छी यहाँ पे निकल के आने वाली है, जिससे कि जब भी आप रनिंग वगैरह करेंगे तो उस टाइम पे भाई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भाई जब हमने शू को पहन के चेक किया था तो ये मुझे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगा था, क्योंकि यहाँ पे जो शू का फुटबेड है, यहाँ पे यूज़ किया गया है मेमोरी फोम टेक्नोलॉजी का। एंड आप सभी को पता है कि ये टेक्नोलॉजी कितना ज़्यादा कंफर्ट फील कराते हैं जब भी आप रनिंग या जॉगिंग करते हैं। एंड उसके साथ में जो शू की कुशनिंग है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई, हर तरफ़ से आपको कंफर्ट फील इसे पहन के होने वाला है। तो ये था हमारा AIRBALL 02 शू जो कि भाई पहनने के बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। एंड उसके जो ओवरऑल लुक है ना, ये मुझे काफ़ी पसंद आई है। यानी कि अगर आप कॉलेज जाते हैं ऑफ़िस जाते हैं तो उसके हिसाब से मुझे बेस्ट लगा है। एंड अगर मैं बात करूँ रनिंग की तो देखो, अगर आप नॉर्मल रनिंग करते हैं वॉकिंग करते हैं जॉगिंग करते हैं तो उसके हिसाब से भी सही है। लेकिन अगर आप ज़्यादा रनिंग करते हैं ना, यानी कि पाँच से छह किलोमीटर या उससे ज़्यादा तो उस टाइम पे मेरे हिसाब से थोड़ा आपके लिए हैवी होने वाला है। तो गाइज़ ये थे हमारे दोनों शू जो कि look wise and comfortable wise बात करूँ तो मुझे दोनों ही पसंद आए हैं। तो आपको जो भी पसंद है, आप एक बार ज़रूर जाकर ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको कंफ्यूजन है कि आपको साइज़ कौन सा लेना है तो भाई मैंने उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना रखी है तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं, जो कि आपकी हेल्प करेगी आपका जो साइज़ है उसे सिलेक्ट करने के अंदर। तो जाइए उस वीडियो को देखिए, तब तक के हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वहाँ पे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपको किसी भी तरह की क्वेरीज वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा।